दोस्तों कैसे हैं आप लोग? और ये है गाड़ी आर एस दो सौ, यानी कि 200 सीसी की ये गाड़ी है, पल्सर नाम है इसका। बजाज की गाड़ी आती है आप लोगों को तो सब पता है, बट इसकी खूबियों के बारे में मैं बता दूं, खूबी क्या, इसका रिव्यू मैं करने आया हूं आज शोरूम में, जहां पे इसके टायर का स्पेसिफिकेशन, डिस्क ब्रेक और जो भी चीज़ें हैं, चलिए मैं इसके बारे में आपको बता देता हूं। चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं हूं ATUL, प्रयागराज से आया हूं जौनपुर के शोरूम में। तो ये है आपका पहले गाड़ी का मीटर का कंसोल, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। ये है पल्सर की बैजिंग, तेरह लीटर की टंकी के साथ में आती है गाड़ी, ठीक है। और ये मोनोशॉक सस्पेंशन रेड कलर का भाई अंदर, लेकिन इसका एक कलर है रेड वाला, वो बहुत किलर लगता है मुझे। हालांकि यहाँ पे नहीं था, नहीं तो मैं उसके बारे में बताता, लेकिन 130 70 17 का यहाँ पे आपको टायर देखने को मिलेगा। और ये टायर एम आर एफ का है भाई, बहुत ही बढ़िया कंपनी है एम आर एफ। और यहाँ पे आप बैक लाइट जो टेल लाइट है वो देख सकते हैं, आर एस की बैजिंग जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया यहाँ पर वो है। और इसके बाद में मैं आपको बता दूं कि इसमें जो इंजन है बड़ा ही बेजोड़ इंजन है 200 सीसी का, जो कि आता है 28.7 पीएस की पावर के साथ में 9000 आर पी एम पर, और अठारह दशमलव समथिंग का कुछ है जो कि 9000 का आर पी एम पे टॉर्क जनरेट करता है, ठीक है। तो ये है यहाँ पे, लेकिन बहुत ही रफ एंड टफ भागने वाली गाड़ियों में से एक है। तेरह लीटर टंकी के साथ में क्लिप ऑन हैंडल बार है, ई ट्वेंटी का अपडेट आपको इसमें मिल जाता है गाइज। ये देखिए इसके जो भाई फिनिशिंग है ना, देखिए एक बटन्स की फिनिशिंग होती है ना, बहुत गजब लगती है। ई ट्वेंटी यहाँ पे लिखा ही आता है, अब हर गाड़ी ई ट्वेंटी के साथ ही आती है। और यहाँ पे वाइज़र पे ही इसका जो है रियर व्यू मिरर लगा हुआ है, जो कि बहुत किलर बनाता है। लोगों को इतना चौड़ा वाइज़र पसंद नहीं आता जो ये पूरा है, बट लेकिन ये जो आंखें आप देख रहे हैं नशीली मधोस करने वाली प्रोजेक्टर लैम्प की बात कर रहा हूँ मैं। और यहाँ पे 300 सौ एम एम का डिस्क ब्रेक है भाई साहब, डिस्क ब्रेक इतना तगड़ा है जो कि डुअल चैनल एबीएस के साथ आता है। मैं पिछले एबीएस के पीछे चलूँगा, मतलब डिस्क ब्रेक भी आपको दिखा देता हूँ। बट यहाँ पे आप देख रहे हैं एलईडी साइड इंडिकेटर दिया हुआ है, डीआरएल इसकी जो भाव है, मतलब आंखें तो ये है उसकी साइड की भाव, मतलब बिल्ली वाला लुक है भाई, मतलब वो तो रोबोटिक गाड़ी लगती है। लेकिन हालांकि रोबोटिक जैसा इसमें होगा क्योंकि अब तो भाई आ ही रहा है सारी चीज़ें। आप यहाँ पे देख रहे हैं गियर शिफ्ट जो होता है यहाँ पे वो लगा हुआ है, और ये इसके जो ये पैर फुट रेस्ट रखने का सिस्टम बनाया गया भाई, अपने आप में ही बहुत अच्छा है। मतलब कॉस्ट कटिंग नहीं है कि कुछ भी लगा दिया हो हीरो के तरह या भी। अब देखिए है तो ऊंचे बजट की गाड़ी तो अच्छा तो कुछ होगा ही, सारी कंपनियां देती हैं, बट भाई पल्सर की बात ही कुछ और है। जो लोग पल्सर के दीवाने हैं वो प्लीज़ कमेंट कर सकते हैं। ये डीआरएल देखिए, आपको बाहर से मार्केट से लगाने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पर। और ये देखिए, ये मैं डिस्क ब्रेक दिखा रहा हूँ जो कि एबीएस के साथ में आता है। यहाँ पे एबीएस कंट्रोलिंग लगी हुई है, स्किट नहीं करती गाड़ी, ऐसा है सारी चीज़ें। और ये लाइलॉन का टायर है। तो गाइस वीडियो कैसी लगती है प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और इसका रेड कलर वाला जा करके शोरूम देख करके आइए। आगे मैं आपको इसको बता दूंगा कि इसके प्राइस कितने में है। तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, दीजिए ATUL की इजाज़त, टिल then.